हेलो दोस्तों, आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ चेहरे को गोरा चमकदार और सुंदर बनाने का एक रामबाण घरेलू उपाय। इसकी मदद से आप अपने चेहरे को गोरा चमकदार और बेदाग बना सकते हैं। अगर आपके चेहरे पर काफ़ी सारे पिंपल्स के निशान हैं या काफ़ी सारे काले निशान हैं तो आप इन्हें हमेशा हमेशा के लिए दूर कर सकते हैं। दोस्तों, ये नुस्खा आपके त्वचा पर कोई भी साइड इफेक्ट नहीं करेगा, क्योंकि ये एकदम घरेलू नुस्खा है। इसमें इस्तेमाल की गई सारी की सारी चीज़ें एकदम नेचुरली चीज़ें हैं। इनसे हमारी त्वचा पर कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है। ये हमारी त्वचा को तेज़ी से गोरा चमकदार और सुंदर बनाते हैं। तो जानते हैं दोस्तों क्या ये नुस्खा। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे अभी सब्सक्राइब करें, साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो नुस्खे को बनाने के लिए दोस्तों हमें सबसे पहले ज़रूरत पड़ेगी यहाँ पर एक खाली बाउल की। हम सबसे पहले खाली साफ़ सुथरा बाउल लेंगे और इसमें हम जो चीज़ लेनी है वो दोस्तों नींबू का रस। हम यहाँ पर इसमें एक चम्मच के बराबर नींबू का रस ऐड करेंगे। तो ध्यान से देखिए दोस्तों, नींबू का रस हमारी त्वचा पर ब्लीच की तरह काम करता है। ये हमारी त्वचा के मैल और गंदगी को बाहर निकालता है। नींबू के रस की मदद से त्वचा में तेज़ी से निखार आता है। नींबू का रस त्वचा से दाग धब्बे, झुर्रियाँ और काले निशानों को दूर करता है। अब दूसरी चीज़ जो हम इसमें लेंगे वो दोस्तों कोलगेट का पेस्ट। हम यहाँ पर सिंपल वाला कोलगेट का पेस्ट लेंगे, जो कि आप मेरे पास देख रहे हैं। आपको सिर्फ सिंपल वाला कोलगेट का पेस्ट इसमें ऐड करना है। तो सिर्फ इतनी सी मात्रा में आपको कोलगेट का पेस्ट यहाँ पर लेना है। कोलगेट का पेस्ट हमारी त्वचा पर ठंडक देता है, जिससे हम काफ़ी अच्छा महसूस करते हैं। साथ ही कोलगेट के पेस्ट की मदद से त्वचा में ग्लो आता है। ये हमारी त्वचा को गोरा चमकदार बनाने का भी काम करता है। कोलगेट का पेस्ट हमारी त्वचा के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। तो आपको सॉरी सबसे पहले हम इनके बीजों को जो निकाल देंगे। तो हम इन दोनों चीज़ों को आपस में अच्छे से मिक्स करेंगे। कोलगेट का पेस्ट और नींबू का रस अच्छे से मिक्स हो जाए। सारी चीज़ें एक साथ मिक्स करने से दोस्तों कोलगेट का पेस्ट जो है किसी भी पेस्ट में अच्छे से मिक्स नहीं होता है। तो आपको सबसे पहले नींबू के रस में कोलगेट के पेस्ट को अच्छे से मिक्स करना है। इसे मिक्स करते ही आप देखेंगे किस तरीके से ये पेस्ट काफ़ी अच्छे से बन जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा जो पेस्ट बन के तैयार हो चुका है। इसी तरीके से आपको इसे लगातार चलाते रहना है, जिससे कि पूरा जो कोलगेट का पेस्ट इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसमें जो है हम अगली चीज़ जो लेंगे वो दोस्तों बोरो प्लस, जो कि आप मेरे पास देख रहे हैं। आपको जो बोरो प्लस लेनी है, मैंने यहाँ पर पाँच रुपये वाली बोरो प्लस ली है। मैं यहाँ पर इसमें थोड़ी सी मात्रा में बोरो प्लस ऐड करूँगा। ध्यान से देखिए, सिर्फ इतनी सी मात्रा में हम इसमें बोरो प्लस ऐड करेंगे।
बोरो प्लस हमारी त्वचा के लिए काफ़ी अच्छी होती है। अगर दोस्तों आपके एड़ियाँ ज़्यादा फट जाएं तो आप रात को सोने से पहले फटी हुई एड़ियों में बोरो प्लस लगा लें। कुछ ही दिनों में आप देखेंगे आपकी एड़ियाँ एकदम सॉफ्ट और अच्छी हो जाएंगी, क्योंकि बोरो प्लस भी कुछ ऐसे नेचुरली चीज़ों से मिलकर बनी है जो हमारी त्वचा के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। अगर इसे हम अपने चेहरे पर इस्तेमाल करते हैं तो ये हमारे चेहरे को ग्लोइंग बनाती है। अब इसके बाद हम लेंगे यहाँ पर दोस्तों थोड़ी सी हल्दी पाउडर, सिर्फ इतनी सी मात्रा में, ध्यान से देखिए, सिर्फ इतनी सी मात्रा में आपको इसमें हल्दी पाउडर ऐड करना है। और इन चारों चीज़ों को आपको अच्छे से मिक्स करके इसका एक अच्छा सा पेस्ट बना के तैयार करना है। तो इस तरीके से आपका पेस्ट जो बनकर तैयार हो जाएगा। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से हमारी सारी चीज़ें मिक्स हो चुकी हैं। दोस्तों अब इसे लगाने का तरीका वो ये है, आप जो इस तरीके से अपनी उंगलियों पर इसे लें और अपने चेहरे के ऊपर गोल गोल मसाज करते हुए इसे अपने चेहरे के ऊपर अप्लाई करें। इस पेस्ट को दोस्तों आप फ्रिज में एक हफ्ते के लिए भी स्टोर करके रख सकते हैं। तो इस तरीके से आपको पतला पतला इसे अपने पूरे चेहरे पर गोल गोल मसाज करके लगा लेना है। फिर आपको इसे 10 मिनट के लिए ऐसे ही लगा हुआ छोड़ देना है। 10 मिनट के बाद दोस्तों आप अपने चेहरे को सादा पानी से धोकर साफ़ कर लें। इस उपाय को आप हफ्ते में 2 या 3 बार ज़रूर करें, इससे आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आप देखेंगे आपका चेहरा पहले से काफ़ी गोरा, चमकदार और सुंदर दिखने लगेगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। आप हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों से शेयर करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।